नमस्कार। क्या आपके भी sukh dukh का स्विच लोगों के हाथ में है? आप कहोगे सर आप आज ये क्या बात कर रहे हो? बिल्कुल फैक्ट, आज के वर्तमान समय में मैं यह फैक्ट बात कर रहा हूं। अप्रोक्सीमेटली 60% लोगों का sukh dukh का स्विच दूसरे लोगों के हाथ में। अगर आपको बिलीव नहीं है तो मैं अभी bataunga आपको। हो सकता है कि आपके sukh dukh का स्विच भी लोगों के हाथ में हो। आज के समय में लोग बिल्कुल ऐसे ही कर रहे हैं। लोग हंसाएंगे तो वो हंसेंगे, लोग रुलाएंगे तो वो रोएंगे। आखिर क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? यह आपकी जिंदगी है, आप काम करते हो, आप खुश रहते हो, तो आखिर क्यों आपका स्विच sukh dukh का लोगों के हाथ में है? अब कैसे होगा ये देखिए। कोई लोग 10 जनों के बीच में बैठे हैं, आपकी प्रशंसा करेंगे, वाह आप अच्छे फूले समाओ, जो आप अंदर से गदगद हैप्पीनेस हो जाओगे, अरे वाह यार मेरी चारों तरफ प्रशंसा हो रही, अरे वाह। लेकिन इट, इसके जस्ट अपोजिट, मान लो आपके सामने ही और आपके पीठ पीछे किसी 4-5 जनों ने आपकी आलोचना कर दी, आपका क्रिटिसाइज कर दिया, तो आप क्या करोगे? मन ही मन दुखी हो जाओगे, अरे यार उसने मेरी आलोचना क्यों की, आखिर उसने की तो क्यों की, मैं उसके लिए इतना सब कुछ करता हूं, मैंने उसके लिए इतना किया, फिर भी वो मेरी आलोचना कर रहा है दूसरों के सामने। बस आप मन ही मन दुखी हो जाओगे और 4-5 दिन उस बात को लेकर अंदर ही अंदर दुखी होते रहोगे, सोचते रहोगे, सोचते रहोगे। और जब भी वो व्यक्ति सामने आएगा ना तो आप सोचते रहोगे, हाँ यार इसने, इसने मेरी आलोचना की थी यार। उसको देख के आप और जलोगे अंदर और दुखी होंगे। तो आखिर ऐसा क्यों? कोई आपकी आलोचना करे तो करने दे, कोई आपकी प्रशंसा करे तो करने दे। आप प्रशंसा में तो happy हो जाओगे, ठीक है, हाँ अरे यार वाह मेरी किसी ने प्रशंसा की, अच्छे happy हो जाओगे। लेकिन जस्ट अपोजिट अगर आपकी आलोचना होती है, आपकी क्रिटिसाइज होती है, तो आप दुखी क्यों होते हो? उसको भी तो आप इग्नोर करो कि लोग कर रहे हैं आलोचना तो करने दे, मेरे कोई फर्क नहीं पड़ता है, मैं जी रहा हूं, हाँ मैं सही रास्ते पे चल रहा हूं तो मैं सही चलता जाऊंगा। और आजकल तो पता है आपको एक नया ट्रेंड चला है, किसी को दुखी करने का, किसी को हंसाने का। बिल्कुल हो सकता है आप भी ये कर रहे हो, मैं आपको भी बता रहा हूं, आपको फैक्ट बता रहा हूं। आजकल क्या हो रहा है, आजकल व्हाट्सएप पर स्टेटस, इंस्टाग्राम पर रील्स, फेसबुक पर रील्स, लोग अपनी भावनाएं, लोग अपनी इमोशंस व्हाट्सएप स्टेटस से शेयर करते हैं, इंस्टाग्राम पर रील्स पर शेयर करते हैं, फेसबुक पर रील्स पर शेयर करते हैं। और आपने देखा नहीं होगा आजकल लोग गूगल पर क्या सर्च करते हैं, यूट्यूब पर क्या सर्च करते हैं, मजाक कैसे बनाए उसका स्टेटस, किसी की आलोचना का जवाब कैसे दें उसका स्टेटस, किसी को अपमान कैसे करें उसका स्टेटस, अपनी खुशियों से दूसरों को कैसे जलाएं उसका स्टेटस। और जब वो स्टेटस लगाते हैं, दूसरे देखते हैं सामने वाले, तो वो कहते हैं कि यार इसने तो स्टेटस मेरे को जलाने के लिए ही किया, सिर्फ मेरे को दिखाने के लिए स्टेटस किया होगा, बस। अब वो दूसरों का स्टेटस देखते हैं, अच्छा आज ये स्टेटस लगा के मुझे बता रहा है, ठीक है। दूसरे दिन वो व्यक्ति क्या करता है, वो भी स्टेटस लगाता है अपने व्हाट्सएप पर, और क्या करता है, आजकल वो भी ऑप्शन होता है कि उसको ही दिखेगा और किसी को नहीं दिखेगा, तो वो इंसान स्पेशल शो करता है कि उसको ही दिखे। फिर वो भी स्टेटस देखता है, फिर वो भी दुखी होता है, अच्छा मेरे लिए लगा है बस। तो लोग आजकल ऐसे ही दुखी हो रहे हैं। अभी परसों के दिन मेरा एक फ्रेंड आया मेरे पास में, उसके रिलेशन में कुछ ऐसी ऊपर नीचे बात हो गई थी, थोड़ी बहुत लड़ाई हो गई थी। तो वो मेरे को बता रहा था, देख यार मेरे रिश्तेदार रिश्तेदार ने ये स्टेटस लगाया मेरे लिए। मैं देख के अंदर ही अंदर हंसा। मैंने कहा कि यार वाकई में आज के समय में लोग दूसरों के दुखी करने से दुखी हो जाते हैं और दूसरों के सुखी करने से सुखी हो जाते हैं। तो आखिर ऐसा क्यों? आप अपने sukh dukh का स्विच दूसरों के हाथों में क्यों देते हो? कोई आपके लिए स्टेटस लगा रहा है, कोई आपके इंस्टाग्राम पर रील्स लगा रहा है, कोई आपकी फेसबुक के लिए आपके लिए रील्स लगा रहा है, तो लगाने दे। पहली बात तो मैं आपको कहता हूं कि ऐसे स्टेटस आप देख, देखते क्यों हो? मुझे लगता है कि आपके पास टाइम ही टाइम है। जिसके पास टाइम होता है ना, वो व्हाट्सएप स्टेटस देखता है, वो फेसबुक रील्स देखता है, वो इंस्टाग्राम रील्स देखता है। जिसके पास टाइम नहीं होता ना, उनको ये देखने की भी समय नहीं होता, वो देखते ही नहीं है और वो दुखी होते ही नहीं। और हां, आप दुखी हो सकते हो, आप सुखी हो सकते हो अपने स्वयं के कारण से। आप जैसे कि आप, आप कह रहे हो आप दुखी कैसे हो सकते हो, जैसे कि आपने कोई गलत कार्य किया, आपसे कोई मिस्टेक हो गई, तो अपने आप को दुखी करिए, रिग्रेट करिए उस काम के लिए।
और संकल्प ले कि मैंने यह गलती की तो दोबारा नहीं करूंगा, उस वक्त आप दुखी हो सकते हो अपने लिए। आप कोई अच्छा काम करते हो तो आप उसके लिए अपने आप से प्रशंसा हो सकते हो, हाँ यस, अपनी पीठ थपथपा सकते हो आप कि हाँ मैंने अच्छा कार्य किया यार, यस मैं अगेन नेक्स्ट टाइम और अच्छा कार्य करूं। तो आप एक बात ध्यान रखना, कभी भी दूसरों के दुखी करने से और दूसरों के सुखी करने से अपने आप को ये मत करना, अपने sukh dukh का स्विच दूसरों के हाथों में मत देना, वरना आप हमेशा डिस्टर्ब रहोगे, अपने काम से डिस्टर्ब रहोगे, अपनी फैमिली से डिस्टर्ब रहोगे और आपका माइंड हमेशा दूसरों के चीजें ही आपके दिमाग में चलती रहेगी और आपका मन, आपका दिमाग हमेशा अस्थिर रहेगा।